So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं जय प्रकाश, यहाँ पर jaiprakash power ventures limited के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक अच्छा खासा ट्रेड कर रहा था काफ़ी दिनों पहले, तो इसमें बैक टू बैक गिरावट आ रही है। कल भी स्टॉक गिरा, आज भी स्टॉक गिरा। तो गिरावट का मेन रीज़न क्या है, ये जो फॉल हो रहा है उसका मेन रीज़न क्या है, तो उसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे और क्या हम इसमें ख़रीदारी कर सकते हैं। और इसके कुछ ऐसे ऐसे टारगेट्स हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं जो काफ़ी हेल्पफुल होंगे आपको अच्छे रिटर्न कमाने के लिए। तो गाइस jaiprakash power एक अच्छा स्टॉक है और ऐसे ही दो स्टॉक्स के बारे में मैंने एक डिटेल्स में वीडियो बनाया है, तो वो वीडियो आपको कहाँ पर मिलेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइस वो दो शेयर ऐसे शेयर है जो काफ़ी तगड़े हैं और वो आपको इस चैनल पे मिल जाएंगे। लेकिन चैनल, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर देना क्योंकि इस पे नए नए अपडेट्स आते रहेंगे स्टॉक्स के बारे में और उनकी पूरी स्टडी के बारे में, कहाँ से लोन उठाया गया, कैसे उनको लोन को मिटाया गया। तो इस इस चैनल पे मैंने एक वीडियो अपलोड किया है, उसमें मैंने रिलायंस पावर और रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में डिटेल्ड वीडियो बनाया है, तो जाके आप सीधा देख सकते हो और मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा गाइस। तो चलते हैं अब सीधा jp power के ऊपर। तो गाइस jp power के बारे में हम आगे बढ़े उससे पहले अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स की latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो jp power ventures limited एक अच्छा स्टॉक है और करंट प्राइस की अगर बात करूँ तो सात रुपये दस पैसे पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी है। और देखा जाए स्टॉक कितना गिरा है तो 25 पैसे तक स्टॉक नीचे की ओर गिर गया है गाइस। 3.40% के हिसाब से स्टॉक में गिरावट है। तो बिल्कुल स्टॉक बैक टू बैक गिरता जा रहा है। और अब बात करेंगे चार्ट की, तो चार्ट को अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको कुछ लेवल्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर छोटी-छोटी जगहों पे लेवल्स छुपे होते हैं, बस आपको आइडेंटिफाई करना होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस लेवल को भी जब स्टॉक ने ब्रेक किया था तो मैंने तब भी बाय करने के लिए बोला था। और गाइस अब मैं बाय करने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि हमें कंफर्मेशन मिल गया है। जब इस लेवल को ब्रेक किया था तब मैंने बोला था कि जब कंफर्मेशन आप यहाँ पर भी बाय कर सकते हो, बट कंफर्मेशन मिलने पे आप फिर से बाय कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस लेवल से, इस पर्टिकुलर लेवल से स्टॉक यहाँ से नीचे आया था, फिर ऊपर गया, फिर इसी लेवल को ये ब्रेक कर दिया है। गाइस यहाँ पर इसने इस लेवल को ब्रेक कर दिया है और एक नेचुरल तरीके से स्टॉक बढ़ रहा है। यहाँ पर ऊपर गया, रिटेस्ट करेगा और सीधा यहाँ पर दस रुपये के प्राइस तक ये जंप लगा सकता है। तो कुछ इस तरीके से हमने इसमें एनालिसिस किया है और इस तरीके से आप दस रुपये का टारगेट हमने किस हिसाब से रखा है, तो दस रुपये का टारगेट हमने इसलिए रखा है गाइस क्योंकि इस लेवल से स्टॉक नीचे आया था, इस लेवल से स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मिला था जब से स्टॉक नीचे है। फिर इसके बाद यहाँ पर थर्ड टारगेट आता है जो है यहाँ पर पच्चीस रुपये का। तो पच्चीस रुपये का टारगेट हमने इसलिए रखा है क्योंकि यहाँ पर इस लेवल पे एक यहाँ पर से दो बार रिजेक्शन मिला है और इस लेवल पे आया है, तो इसे अगर ब्रेक करता है तो पच्चीस रुपये तक जाएगा, पच्चीस रुपये को अगर ब्रेक करता है तो काफ़ी ऊपर के टारगेट्स और भी इसमें हमें मिल जाएंगे। तो गाइस एक सिंपल सी स्ट्रेटजी है, यहाँ पर से स्टॉक नीचे आया, फिर नीचे गया, फिर ऊपर आके इस लेवल पे रिजेक्शन मिला, फिर नीचे आया, फिर यहाँ पर से ब्रेकआउट मिल रहा है और सीधा स्टॉक ऊपर की ओर जाएगा। तो गाइस यहाँ पर jp power के बारे में हमने कुछ यहाँ पर लॉजिक के साथ एक चार्ट एनालिसिस हमने किया है और इनके बेसिस पे अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो अच्छे रिटर्न्स आप इसमें कमा सकते हो। तो jp power के बारे में हम आगे चलते हैं और बातें करते हैं। तो यहाँ पर पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक कितना बढ़ा है, तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक बढ़ा है एक रुपये तक और सोलह पॉइंट उनचालीस परसेंट का रिटर्न भी स्टॉक दे रहा है। और एक महीने के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाएगा इस तो दो रुपये पचपन पैसे तक स्टॉक बढ़ा है छप्पन पॉइंट जीरो फोर परसेंट के हिसाब से। यहाँ पर भी तेज़ी हमें देखने को मिल रही है और छः महीने के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर एक रुपये दस पैसे स्टॉक बढ़ा है अठारह पॉइंट तैंतीस परसेंट के हिसाब से। अब गाइस बात कर लेंगे कि आज स्टॉक में क्या कुछ हुआ है। तो स्टॉक में आज शुरू से ही गिरावट है मॉर्निंग से, क्योंकि सात रुपये पैंतालीस पैसे पे स्टॉक ओपन हुआ था तो ऑब्वियसली हाई भी वही रहेगा क्योंकि उससे ऊपर ही गया नहीं, तो हाई भी इसका सात रुपये पैंतालीस पैसे का ही यहाँ पर आपको नज़र आ जाएगा। सो अब बात करें अगर इसके लो की, तो लो अगर देखा जाए तो छः रुपये नब्बे पैसे का आपको लो भी देखने को मिल रहा है। और गाइस वही अगर बात करूँ मैं यहाँ पर मार्केट कैप की, तो मार्केट कैप को अगर देखा जाए तो यहाँ पर four point eighty seven thousand करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है और मार्केट कैप के हिसाब से पता चलता है कि एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आता है। पीई रेशियो ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर्टीन का है। और बढ़ते हैं आगे और देखेंगे फिफ्टी टू वीक्स का हाई और लो क्या कुछ है, तो आठ रुपये का हाई आपको देखने को मिल जाएगा और दो रुपये चालीस पैसे का यहाँ पर लो भी आपको देखने को मिल रहा है। तो हाई भी देख लिया गाइस हमने, लो भी देख लिया है। सो अब बात करेंगे यहाँ पर क्या कुछ रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल्स आपको दिखाई दे देंगे। तो रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल को अगर देखा जाए तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर सात रुपये नब्बे पैसे का है, सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर आठ रुपये पैंतालीस पैसे का और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल आठ रुपये नब्बे पैसे का दिखाई दे देगा। और सपोर्ट लेवल्स की अगर बात करें तो छः रुपये नब्बे पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकेंड सपोर्ट लेवल छः रुपये पैंतालीस पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल पाँच रुपये नब्बे पैसे का यहाँ पर देखने को आपको मिल जाएगा। और अब गाइस बात करेंगे अगर प्राइस परफॉर्मेंस की, तो प्राइस परफॉर्मेंस भी डे बाय डे इंक्रीमेंट हो रहा है।
और उसमें अगर देखा जाए तो यहाँ पर वन वीक का देखें 17.36% का है और वन मंथ का 54.35% का है, जो कि पॉजिटिव है। थ्री मंथ्स का भी देखें 67.06% का पॉजिटिव है। ईयर ऑन हाफ का अगर देखा जाए 14.52% पॉजिटिव है और यहाँ पर वन ईयर का भी पॉजिटिव देखने को मिलेगा 115.15% के आसपास। थ्री इयर्स का अगर देखा जाए 246.34% पॉजिटिव देखने को आपको मिल जाएगा गाइस। वही अगर बात करूँ मैं यहाँ पर ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज़ की, ट्रेड वैल्यू के बारे में अगर देखा जाए 21 करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू आपको देखने को मिल जाएगा। यस्टरडे की अगर बात करें 47 करोड़ का आसपास का ट्रेड वैल्यू है और 17 करोड़ के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल रहा है। और वन वीक के एवरेज का ही अगर देख लें तो यहाँ पर 33 करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू है और 12 करोड़ के आसपास का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। और वन मंथ का अगर देखेगा इस तो यहाँ पर 22 करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू और 9 करोड़ के आसपास का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पर अब बात करते हैं कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े अगर देखे जाए तो 70% जो लोग हैं वो बिल्कुल यहाँ पर बाय कॉल दे रहे हैं और 16% जो लोग हैं वो यहाँ पर कह रहे हैं सेल के लिए और 14% जो लोग हैं वो यहाँ पर कह रहे हैं होल्ड के लिए। तो गाइस होल्ड के लिए भी कहा जा रहा है, बाय के लिए भी कहा जा रहा है और सेल के लिए भी कहा जा रहा है। रेवेन्यूज़ यहाँ पर गिरे हैं और 2021 के रेवेन्यू की अगर बात करूँ तो 3301 करोड़ का है। और नेट प्रॉफिट अगर देखा जाए तो नेट प्रॉफिट 2017 में डाउन था, माइनस में था बारह सौ चौरानवे करोड़, 2018 में भी 1690 करोड़ माइनस में, 1600 यहाँ पर 2019 में तीन सौ उनसठ करोड़ माइनस में है, 2020 में ज़्यादा गिरा और 2021 में रिकवर कर रहा है लगभग 215 करोड़। और गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए शेयर होल्डिंग, तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर्स की होल्डिंग 26.02% की है, एफआई की होल्डिंग 0.9% की है और डीआई की होल्डिंग 28.72% की और जो पब्लिक होल्डिंग है वो है यहाँ पर 44.37% की। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें हम कर चुके हैं jp power को लेकर। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.